कि नमस्कार में श्री हर्षा बात कर रहा हूं क्रेजी मनी विच्टी से और कल का आप मार्केट को देखेंगे तो युएसे का मार्केट अच्छली बहुत तेजी से क्लोस हुआ था उसका में कारण यही था कि जॉल्ड जॉब ओपनिंग यह जो आच्छली होता है कि जैसे क्या हुआ है अभी कोविट के सिचुएशन के बाद यह थेजी से गट गया था वहां से अच्छली ऊपर के तरफ ही जा रहा है आप देखेंगे तो ट्रेंड कंप्लीटली ऊपर है और कल भी अच्छली अच्छा क्रा आया था उसके वज़े से कल बहुत थेजी हुआ है वाओ जॉन्स अच्छली एक परसें से उपर बंद हुआ है एसे नपी जो में फाइंड कंपनी से वह भी अच्छली बहुत तेजी से खलो हुआ है नास्टेक थोड़ा दीमय थे बट अक्छली अफ दे अच्छली वह भी रिकवर कर लिया है और स्माल कैप का जो भी कंपनी है वो भी आचली बहुत तेजी से उपर गया है तो ओरल मार्केट का जो सेंटिमेंट है हम आचली रेजिस्टेंस के पास है हम ओर बॉट सिचुएशन पर है तो बहुत सारा बाइंग हुआ है फर क्या हुआ है कि यह जो सिचुएशन तो है वो सब ठीक है उसके बाद भी आचली तेजी बरकरार है तो तेजी में ही रहना है क्योंकि तेजी में ही फाइदा है हम जब भी शॉट कर रहे है वो आचली फाइदा नहीं हो रहा है उसमें तो अगर आचली आप देखोगे आज का जो मार्केट है आज का मार्केट के लिए यूरोपियन मार्केट से में कुछ संकेत आ रहा है वहाँ पर आक्छली जैसे कि जर्मनी का ZEW economic sentiment है वो प्रभावित करेगा average earnings index जो है और claimant count change वो सब आक्छली जो भी आक्छली आकड़ा है यहाँ पर जहाँ पर भी आप तीन स्टास्क आप देख रहे हो वो सब आक्छली बहुत यह आक्छली manufacturing related का आपका है price producer price index आक्छली यह आक्टा जो है वो input prices के हिसाब से है यह भी actually market को प्रभावित करेगा अगर आप देखोगे तो यह continuously नीचे की तरफ actually है तो हमको देखना पड़ेगा कि कैसे actually act आते है तो और दूसरा एक और चीज है कि कल actually CPI numbers है Indian market के लिए तो आज का आक्डा जो बंध होगा तो आज का जो आक्डा है वो कहाँ पर बंध होगा उसके हिसाब से सारा rate cut आगे होगा नहीं होगा वो सब actually निर्बारित होगा तो आज बैंक का जो बैंक निफ्टी जो है 22,000 जो 22,000 से उपर actually trade करता है और hold करता है तो बैंक्स जो है वो थोड़ा तेजी में आ जाएगे अगर बैंक्स actually market को support करेंगे तो market में तेजी बरकरार रह सकती है तो आप देखोगे तो market कुलें का actually जो आक्डा दिखा रहा है तो वो बहुत तेजी का आक्डा है तो almost शाहिद हम 11,400 के आसपास actually हम start कर सके 3,400 कल का जो आक्डा था कल का जो हाई था उससे उपर actually दिखा रहा है हमको देखना पड़ेगा अगर actually sentiment बरकरा रहता है अगर और गंटे के बाद और आप देखोगे तो कल actually एक chart pattern जो बना हुआ है वो थोड़ा negative है तो उसके हिसाब से अगर हम कल का जो निचलास पर है उससे नीचे जाएंगे तो actually market नीचे जाने का संभावना जादा बढ़ जाता है बट अगर actually आप बाकी का जो भी sentiment देखोगे बाकी का जो आकड़ा देख रहे हो सब तेजी के ऊपर ही इशारा कर रहा है तो हमको तेजी में रहना ही फाइदा मंद रहेगा तो वहीं हमको करना है पड़ेगा तो अगर आप मेरे को मेरा चानल को टेलिग्राम में actually आप फॉलो कर रहे है तो वह crazy money विच्छी है तो आपको नीचे description में उसका लिंक मिल जाएगा तो आप जाकर वहाँ पर subscribe कर सकते हैं एक crazy money विच्छी हिंदी करके मैंने actually एक नया चैनल स्टार्ट किया है वहाँ पर में सारा details जो भी है आपको हिंदी वीडियो पना के बेज़ूंगा और आप मुझे मेरे चैनल यहाँ पर देख रहे तो यहाँ पर आप यूट्यूब में देख रहे तो आप यूट्यूब को subscribe करिए यह चैनल को subscribe करिए और वहाँ पर एक bell icon है उसको hit करिए तो अगर जब भी actually मैं online आओंगा तो आपको पता चलेगा अगर आप तो क्योंकि मैं दुपेर को actually नया stock tips को लेकर आता हूँ और market के बाद actually बहुत सारे time पर मैं आपका question answers लेता हूँ तो आप ये actually एक specific time में नहीं हो रहा है तो इसलिए आप जब भी subscribe करोगे bell icon hit करोगे आपको notification मिलेगा अगर आप facebook में कर रहे हो तो facebook को भी like करिए तो वहाँ पर भी आपको मैं live जब भी आपता हूँ आपको समझ में आएगा तो market का overall जो sentiment है मैंने जैसे कल भी बताया था 11,000 से 11,200 पहले हम actually देख रहे थे आप ही market हम देख रहे हैं 11,200 से 11,400 या 500 तक actually हम देख रहे हैं 11,500 पांसो पचास पर actually एक और gap है और वहाँ पर फिर एक congestion का area है और अगर आप USA market को देखे गए तो S&P का जो आकड़ा है almost हम उनका previous जो high है उसके आसपास है तो 336063 हमने high बनाया है और आप देखोगे तो 52 week high जो है वो 3393 का है वो जो actually all time high भी है और NASDAQ का जो आकड़ा है तो वो तो actually थेजी पकड़ी रहा है वो all time high से उपर ही जा रहा है और खल actually थोड़ा सा अब दीमा था बट फिर भी actually उसने बंद होने वक्त तक actually उसने भी थेजी पकड़ लिया था Dow Jones जो है वो थोड़ा actually नीचे है overall बाकी आकड़े को आप देखोगे तो बक पर actually कल जो थेजी था majorly Dow Jones और वो जो Russell 2000 है जो small caps का जो है इंडेक्स है उसी में ज़्यादा तेजी था बट इन्होंने sentiments को बड़ा के फिर से actually उपर के तरफ ही दिखाया है और ये हमारा हम actually पूरी तरह से actually USA market को follow कर रहे है और market का sentiment अभी भी थेजी है और तेजी में रहने में ही फाइदा है तो वही दिख रहा है और मैं बहुत सब्सक्राइब actually courses जो है पांसो रुपे से ही मैं actually stock market का courses कर रहा हूं आपको नीचे description में details मिल जाएगा तो आप actually join कर सकते हो और special program में कर रहा हूं option market के बारे में वह launch के हिसाब से मैं 999 रुपीज में कर रहा हूं और इसमें actually आपको पूरा जानकारी मिलेगा कि कैसे actually option expiry day में कैसे आपको trade करना है आपको खाली आप 10,000 रुपे से start कर सकते हैं और एक trade में भी तीन-4,000-5,000-6,000 तक actually profit आ सकता है और इसमें यह की दिन में आप actually आपका income जो है वह double भी कर सकते हैं तो बहुत opportunities है और उसके हिसाब से जो मैं charge कर रहा हूं वह कुछ भी नहीं है तो यह आपको फाइदा होगा और दूसरा बैच हिंदी में होगा तो आपको समझ में आएगा इन डीटेल में कैसे अचली काम होता है तो लिंक पर डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करिए और अचली इसका फाइदा उटाइए और यह जो चैनल है इसको सबको अचली आप शेर करिये थाकि उनको भी फाइदा हो तैंक यू रिमच शुब दिन हो आपको